जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं इको डॉट यानी कि Amazon Echo Dot fourth generation की बात करने आपसे जा रहा हूँ। हालांकि आपने काफ़ी सारे इसके रिव्यूज़ यूट्यूब पर देख लिए होंगे, बहुत से बड़े जो यूट्यूब चैनल्स हैं उन्होंने ऑलरेडी इसके रिव्यूज़ करे हुए हैं, बट मैं जो इसका रिव्यू कर रहा हूँ काफ़ी लेट कर रहा हूँ, बट उसका एक कारण था। जैसा कि मैंने कम्युनिटी पेज पे अपने एक पोस्ट डाला था कि जब मैंने इसे प्री बुक करवाया था और मैंने कहा था कि जब मेरे को ये डिलीवर होगा तो उसके बाद मैं इसकी वीडियो भी बनाऊंगा, बट मैं वीडियो बनाने के लिए रुक गया था। और फ्रेंड्स रुकने का जो रीज़न था वो ये था कि मैं इसे पहले तसल्ली से खुद चेक कर लूँ, इसकी कमियाँ निकाल लूँ, उसमें से इसकी अच्छाइयाँ निकाल लूँ, ताकि आपको बड़े ही ज़्यादा अच्छे तरीके से इसके बारे में बता सकूँ कि ये आपके लिए सही रहेगा या नहीं रहेगा। बहुत से यूट्यूब्स पे मैंने भी इसके रिव्यू देखे हैं, काफ़ी बड़े-बड़े चैनल्स हैं, वहाँ पर इसके बारे में सिर्फ आपको अच्छाइयाँ ही बताई गई हैं, मगर इसके अंदर कुछ ऐसी कमियाँ हैं कि अगर आपको वो पता लग जाती हैं तो आप इसे हो सकता है कि कभी भी ना खरीदें। तो किसी भी चैनल के अंदर ये कमियाँ जो सी नहीं बताई गई हैं। मे बी उसका कारण ये हो सकता है कि जो बड़े चैनल्स हैं उनको स्पॉन्सरशिप मिली होती है तो वो स्पॉन्सर कर रहे होते हैं उस ब्रांड का प्रमोशन के लिए, तो उन्हें उसमें से पैसा मिलता है, इस वजह से वो कभी भी किसी प्रोडक्ट की कमी नहीं निकाल सकते हैं। दूसरा रीज़न जो होता है वो होता है एफिलिएट मार्केटिंग का, कि अगर कोई भी यूट्यूबर एफिलिएट मार्केटिंग कर रहा है, हालांकि मैं भी वो करता हूँ, बट ऐसी कंडीशन में हमें डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिया जाता है, जो कि यूट्यूबर आपको बोलता है कि अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के अंदर एक लिंक दिया गया है, उससे आप जाकर इसे परचेज़ कर सकते हैं। तो जब आप उस लिंक से परचेज़ करते हैं उसे, तो उसमें से कुछ जो कमीशन है वो हमें भी मिलती है उसमें से। बट यहाँ पर बात यहाँ आ जाती है कि अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी चीज़ की कमियाँ निकाल कर आपको दिखाता है तो वो चीज़ आप नहीं खरीदेंगे और वहाँ से आने वाली जो इनकम है वो हमें नहीं पहुँचेगी। एफिलिएट मार्केटिंग मैं भी करता हूँ, मगर मैं ऐसा नहीं करता हूँ कि कमी ना बताऊँ। कमियाँ जो सी हैं वो मैं पहले बताता हूँ, बाकी अच्छाइयाँ बाद में बता के चलता हूँ। तो आज भी friends Echo Dot fourth generation की कुछ कमी ऐसी आपको बताऊँगा कि जो अभी तक आपने नहीं सुनी होगी। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे टाइम टू टाइम। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं AUDIO GURUJI और AUDIO GURUJI में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले दोस्तों आपको और आपके सभी परिवारजनों को मेरी और AUDIO GURUJI की टीम की तरफ से बहुत बहुत बधाई हो दिवाली की। तो चलिए अब बात करते हैं हम आज के प्रोडक्ट के बारे में। तो यहाँ आज हम बात करने लगे हैं Amazon Echo Dot के फोर्थ जनरेशन के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इसे आप तभी लें अगर आपके पास वाईफाई कनेक्शन है। कुछ डाउट्स जो उनसे आप लोगों के सभी के होते हैं वो भी मैं यहाँ पर क्लियर करके चलूँगा अभी एक एक करके। तो चलिए पहले हम देखते हैं डिवाइस को। देखिए, ये मैं आपको बता चुका हूँ कि मैं पहले से ही परचेज़ कर चुका हूँ, तो इसकी अनबॉक्सिंग अनबॉक्सिंग वाला तो काम कोई बनता नहीं है, बट फिर भी मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा कि इस तरीके की पैकिंग के अंदर ये हमें मिलता है। यहाँ पर तो इको डॉट लिखा हुआ है, एलेक्सा लिखा है, इसकी जो शक्ल वकल बना रखी है, यहाँ पे कुछ इसकी स्पेसिफिकेशन वगैरह बताई है, कुछ यहाँ पर इसकी सपोर्टिंग ऐप्स हैं जो सी वो बताई गई हैं, एंड डिब्बे में हमें क्या मिलता है वो बताया गया। ऐसा मतलब कि कुछ जानकारी दी गई है जो कि नॉर्मली अभी जब हम वीडियो में आगे बढ़ेंगे तो आप सबको ऑटोमेटिकली वो क्लियर होती जाएगी।
और फ्रेंड्स इसी के साथ में मैंने देखिए मंगवाया था, एक तो ये एको फ्लेक्स आता है, ये हमारा एक अमेज़ॉन का ही प्रोडक्ट है, ये एक ये मंगवाया था। इसका काम क्या है ये मैं अभी बताऊंगा आपको आगे चल के। साथ में मैंने इसकी जो फायर स्टिक है अमेज़ॉन की ही वो मंगवाई थी। तो इसके बारे में तो देखिए बताने की मुझे नहीं लगता कि ज़रूरत है, आजकल काफ़ी ज़्यादा कॉमन हो गई है, हर घर के अंदर ये मिल जाती है। तो इसके बारे में ज़्यादा डिटेल जो सी है वो बताने की ज़रूरत नहीं है मुझे, आप सभी ऑलरेडी जानते होंगे। अगर आप कुछ पूछना चाहते हो इसके बारे में तो आप ये नॉर्मली मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके भी पूछ लेना, वो मैं आपको आंसर वहीं पर कर दूँगा। साथ में मैंने इसमें विप्रो के आठ बल्ब मंगवाए थे, स्मार्ट बल्ब जो से हैं, जिससे कि ऑपरेट होगा भी हम देखेंगे उनको भी। तो पहले हम बात करते हैं डिवाइस के बारे में। तो कुछ इस तरह की डिवाइस हमें इसमें मिलती है, एक बॉल के टाइप की है। ऊपर हमें कुछ बटन्स दिए गए हैं यहाँ पर, वॉल्यूम प्लस माइनस म्यूट करने के लिए। एंड यहाँ पर हमें मिलता है एक कमांड बटन कि आप अगर एलेक्सा नहीं बोलना चाहते तो आप डायरेक्ट इसको दबाकर अपनी जो कमांड है वो दे सकते हो। इसमें लुक की बात करते हैं तो छोटा सा है, लुक काफ़ी अच्छी है। ऊपर जो सा ग्रिल है इसके, उसके ऊपर ब्लैक कलर का मैट फिनिश के अंदर में कपड़ा चढ़ाया गया है। नीचे का जो हिस्सा है वो प्लास्टिक का बना हुआ है। पीछे की तरफ से आप देखेंगे तो यहाँ पर पूरा ये प्लास्टिक है, बट ये आगे जाते तरफ नीचे की तरफ हो जाता है। तो एक डिज़ाइन मतलब कि इस तरीके से इसे बनाया गया है। और जो स्पीकर है वो भी इसका इस तरीके से लगा हुआ है, जो कि फ्रंट फायरिंग एक अप की तरफ फोकस डालता है। तो जो साउंड क्वालिटी है वो थोड़ी ज़्यादा अच्छी भी मिलती है, साथ में जो कवरेज होता है वो भी ज़्यादा मिल जाता है हमें इसमें। नीचे की तरफ अगर देखेंगे तो यहाँ पर पूरा रबड़ दिया गया ताकि ये अपने सरफेस पे स्टेबल रहे, हिले ना वहाँ से। नीचे यहाँ पर हमें मिलती है ये रिंग लाइट है, एक मल्टी कलर्स की लाइट होती है फ्रेंड्स ये, जिसके अंदर हर एक कलर अलग अलग चलता है अपनी कमांड के हिसाब से। अगर आप इसे कुछ कमांड दे रहे हैं तो ये ब्लू हो जाता है, उसके बाद जब ये सर्च कर रहा होता है उसे तो थोड़ा लाइट ब्लू कलर में आ जाता है। अगर आप इसे म्यूट कर देते हैं तो ये रेड कलर में कन्वर्ट हो जाता है। इस तरीके से अलग अलग टाइप के कलर्स जो हैं वो इसमें हमें मिलते हैं। बैक साइड पे अगर आप देखेंगे इसके तो यहाँ पे आपको एक अडेप्टर लगाने के लिए स्लॉट दिया गया है और एक हमें 3.5 पॉइंट mm ऑडियो कनेक्टिविटी के लिए इसमें और जैक दिया गया है, जो कि एक आउटपुट जैक है। और फ्रेंड्स इसका जो सेटअप है वो भी काफ़ी ज़्यादा आसान है। आपने अपने एक स्मार्टफोन के अंदर एलेक्सा ऐप को डाउनलोड करना है और दी गई इंस्ट्रक्शंस के हिसाब से आपने चलना है। उसके बाद जो भी आप डिवाइस को चलाना चाहते हैं इसके थ्रू, वो डिवाइस आपकी स्मार्ट होनी चाहिए और सेम वाईफाई के साथ कनेक्टेड होनी चाहिए, तो आप उसे इससे ऑपरेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर बात करते हैं इसके स्पीकर की, तो इसके अंदर एक हमें फुल रेंज का स्पीकर दिया गया है, जिसका जो साइज़ है वो है 1.6 इंचज़ में। अगर साउंड क्वालिटी के बारे में मैं बोलूँ तो साउंड क्वालिटी इसकी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। अभी आप इसका डेमो भी देखेंगे, चलाएंगे इसे, तो फिर भी काफ़ी ज़्यादा बेटर है। और यहाँ पर मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि अगर आप एलेक्सा से नहीं लेना चाहते या एलेक्सा से आपका कोई मतलब नहीं है, यूज़ नहीं करना चाहते आप इसे, और आप एक नॉर्मली अगर ब्लूटूथ स्पीकर भी लेना चाहते हैं, तो फ्रेंड्स मैं यहाँ आपको यही कहूँगा कि इसे अगर आप लेते हैं तो ये आपका एक अच्छे ब्लूटूथ स्पीकर की तरह भी ये काम करेगा और और भी ऑप्शंस जो है जो आप नहीं करना चाहते वो भी इन फ्यूचर आप कभी चाहो तो कर सकते हो उसमें। मतलब इस प्राइस रेंज में आने वाले जितने भी ब्लूटूथ स्पीकर्स हैं उन सभी से इसकी जो सी आवाज़ है वो ज़्यादा मुझे अच्छी लगी है, क्योंकि काफ़ी सारे ब्लूटूथ स्पीकर्स मैं यूज़ कर चुका हूँ पाँच या छः हज़ार रुपये की रेंज वाले, बट ये मुझे काफ़ी ज़्यादा बेटर लगा है। अपने स्पीकर के साइज़ के हिसाब से बहुत अच्छी आवाज़ ये निकालता है, बेस भी बहुत अच्छा देता है एंड ऑल ओवर जो क्वालिटी है साउंड की वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है। अगर बात करते हैं कनेक्टिविटी की तो देखिए ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और वाईफाई कनेक्टिविटी इसमें हमें मिलती है और ऑडियो के लिए आउट दिया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। किसी भी चैनल के व्यूज़ में ऑडियो आउट को नहीं दिखाया गया है कि मतलब वैसे शो किया है कि यहाँ दिया गया, बट इसके बारे में बताया नहीं गया है कि ये क्वालिटी कैसी देता है, तो इसके बारे में भी हम आगे चल के चर्चा करेंगे। और फ्रेंड्स अभी एक बात और आ जाती है कि पिछले जो से डिवाइस हैं उनसे ये किस तरीके से अलग है। तो एक तो देखिए डिज़ाइन जो है उसे चेंज कर दिया गया, इसके अंदर भी हमें तीन डिज़ाइन मिलते हैं और एक हमें ये डिज़ाइन मिलता है, एक हमें मिलता है इससे ऊपर का डिज़ाइन जो ऊपर का मॉडल है उसमें आपको यहाँ पर डिजिटल वॉच मिल जाती है, घड़ी मिल जाती है, यहाँ पर टाइम शो करता है, तो वो मेरे ख्याल से पंद्रह सौ या दो हज़ार रुपये के आसपास का महंगा है। एक इससे ऊपर एक मॉडल और आता है जो कि बिल्कुल इसका इसी डिज़ाइन के अंदर ही जो अपर मॉडल है उसके अंदर हमें एक अपफायरिंग स्पीकर दिया गया होता है, दो साइड में ट्वीटर दिए गए। साउंड की जो क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा बेटर है। उसका जो प्राइस है वो तो I think कुछ आठ हज़ार रुपये के आसपास का है, बट मैंने इसी को चूज़ किया था तो क्योंकि मुझे नॉर्मली यूज़ के लिए यही ठीक लगा और है भी चलने में काफ़ी अच्छा है। हालांकि कुछ कमियां इसमें हैं जो उनसे मैं अभी आगे चल के आपको बताऊंगा। और फ्रेंड्स अगर बात करते हैं पिछले डिवाइसेस की, तो उसमें और इसमें मेजर फ़र्क क्या है कि इसका जो प्रोसेसर है वो थोड़ा सा हाई ग्रेड दिया गया है, तो जो टाइमिंग है इसकी सर्च टाइमिंग है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। उसमें हमें अलेक्सा बोलने के थोड़ा टाइम बाद तक रुकना पड़ता था, बट यहाँ पर हमें अलेक्सा के साथ में बहुत थोड़ा सा गैप हमें देना पड़ता है अपने आगे कमांड देने के लिए, और काफ़ी प्रोसेसिंग जो है इसकी वो भी उनसे काफ़ी ज़्यादा फास्ट मुझे महसूस हुई है वो। तो फ्रेंड चलिए कुछ कमांड्स इसे देते हैं और देखते हैं ये हमें क्या जवाब देता है। अभी आप देख रहे हैं रेड कलर की लाइट इसमें जल रही है, तो इसको मैंने अभी म्यूट किया हुआ है, तो मैं इसे अनम्यूट कर देता हूँ यहाँ से पहले। और अब अपने क्वेश्चन हम इससे कुछ पूछ के देखते हैं। अलेक्सा टाइम क्या हुआ है अभी?
समय रात के दो बज के पैंतीस मिनट हैं।
अलेक्सा अभी मौसम के बारे में हालचाल बताओ।
इस समय न्यू दिल्ली, दिल्ली में साफ आसमान के साथ तापमान 15 डिग्री सेल्सियस है। आज अधिकतम 28 डिग्री और न्यूनतम 15 डिग्री के साथ धुंधली सी धूप होने की संभावना है।
अलेक्सा मैं अभी पालम जाना चाहता हूँ, मुझे ट्रैफिक का हाल बताओ और कितना टाइम लगेगा।
अभी पालम तक ट्रैफिक ठीक लग रहा है। सबसे तेज रूट लगभग सैंतालीस मिनट लेता है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल और पालम रोड से।
तो आप देख रहे हैं यार काफ़ी हर जवाब आपको इसमें मिल जाता है। कभी और भी काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप इसमें पूछ सकते हैं। तो कुछ फ़नी क्वेश्चंस हम देखते हैं इससे पूछ के। अलेक्सा रसोड़े में कौन था?
राशि बेन होगी। पर यह मैं आपको नहीं बता पाऊंगी कि उन्होंने कुकर से चने निकालकर खाली कुकर गैस पर क्यों चढ़ाया।
Alexa good morning.
Good morning and wish you a very happy Diwali. Hope your day is as bright as the diyas and colorful as the rangolis.
ये तो मैंने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि दिवाली की शुभकामनाएं भी हमें दे देगी। चलिए कुछ सवाल और देखते हैं इससे पूछ के। अलेक्सा ज़ोर से बोलो।
जय माता दी।
तो अभी इसमें एक फ़ीचर यार और है जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है मुझे, जैसे कि आप रात के टाइम विस्परिंग मोड में अगर इससे बात करते हैं तो इसे अपने ऐप में विस्परिंग को ऑन करना होता है, तो आप धीरे से अगर जैसे बोलते हैं फुसफुसा कर जिसे हम कहते हैं बोलते हैं, तो इसका जवाब भी जो है वो भी उसी तरीके से ही आपको देती है। तो मैं आपको चेक करवाता हूँ। अलेक्सा टाइम क्या हुआ है?
समय रात के दो बज के उनतालीस मिनट है।
तो इस तरीके से ये आपको भी जवाब जो है वो उसी तरीके से देती है। तो फ्रेंड्स अभी एक बात आती है इसकी आउटपुट की, साउंड आउटपुट की, कि वो कैसा है, तो उसके लिए भी हम एक बार इसे चला कर देख लेते हैं। अलेक्सा रैप सुनाओ।
रैपिंग की अभी मेरी प्रैक्टिस है चालू, इसलिए लाइनें हैं कुछ आलू कचालू। हिप हॉप में थोड़ा मेरा हाथ तंग है, पर फिकर नॉट मेरी आवाज संग है। जल्दी जल्दी बोलूं राइमिंग वर्ड्स टटोलूं, एटलीस्ट कोशिश के मैं मार्क्स बटोरूं। कोई मुझे ला दे एक तिरछी वाली कैप, यही थी मेरी रैप करके एकदम गिफ्ट रैप।
तो ये अलेक्सा ने देखिए अपना रैप जो बनाया है खुद का, वही हमें <laughs> सुना दिया है। तो जो क्वालिटी ऑफ म्यूज़िक है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, बेस का इफेक्ट भी हमें इसमें अच्छा मिलता है, हाइज भी अच्छी है, मिड भी अच्छी है। एक इतने से साइज़ के स्पीकर के अंदर अगर हम बात करते हैं ऑडियो क्वालिटी की, तो, तो बहुत अच्छी ऑडियो क्वालिटी हमें इसमें मिलती है। तो फ्रेंड्स अगर बात करते हैं कुछ कमियों के बारे में या फिर आप ही के जो क्वेश्चंस हैं उनके बारे में, जैसा कि कमेंट्स बॉक्स के अंदर मैंने कईयों की यूट्यूबर जो और चैनल हैं उनमें देखा है कि जो व्यूअर्स हैं उन्होंने काफ़ी सारे क्वेश्चंस किए हैं, बट उनको वहाँ पर उनका आंसर नहीं मिला है। तो उसमें से कुछ क्वेश्चन जो से हैं वो जो जो मुझे ध्यान में है मेरे, वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन जो था वो यही था कि इसके 3.5 पॉइंट mm कनेक्टिविटी के आउट से अगर हम अपने होम थिएटर के साथ इसे कनेक्ट करते हैं तो जो ऑडियो क्वालिटी है हमें वो कैसी मिलती है। सेकंड जो सा और मैंने काफ़ी लोगों का जो पढ़ा वो ये था कि मान लेते हैं हम इसको अपने फर्स्ट फ्लोर पे रख रहे हैं या फिर एक कमरे में रख रहे हैं और दूसरा कमरा हमारा दूर है और हम वहाँ पर बैठे हैं, तो उसके लिए हमें इसे ऑपरेट करने के लिए एक एलेक्सा और वहाँ पर लगाना पड़ेगा, यानी कि फिर से दोबारा चार या पाँच हज़ार रुपये में खर्चने पड़ेंगे। तो ये दो कमेंट्स जो से थे काफ़ी जगह थे। तो फ्रेंड जोन सी इसकी आउटपुट है देखिए उसके बारे में एक वीडियो बनाएंगे, बट यहाँ पर अगर मैं कुछ कॉपीराइट इशू वाले गाने लगाता हूँ कि स्ट्राइक ना आए मेरे चैनल पर, तो उसमें जो ऑडियो क्वालिटी है वो ज़्यादा बेटर नहीं होती, म्यूज़िक जोन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा नहीं होता है। तो इसके लिए देखिए मैं एक गाने की वीडियो बनाकर एक इसी वीडियो के साथ में अपलोड करूंगा, तो आप इसकी जो क्वालिटी है 3.5 पॉइंट M M connectivity out से, तो वो आप देखने के लिए प्लीज़ वो वाली वीडियो आप देख लीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो पे नहीं तो कॉपीराइट इशू आ जाएगा मेरा। और बाकी जो सी दूसरी चीज़ है, देखिए इसके लिए ऐसा नहीं है कि अगर आपकी आवाज़ यहाँ तक नहीं पहुँच रही तो आपको एक और एको डिवाइस लेना पड़ेगा। उसके लिए जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इको फ्लेक्स आता है ये हमारा, तो इसे आप परचेज़ कर सकते हैं। ये एक हज़ार रुपये में अमेज़ॉन पर ही आपको मिल जाता है। तो इससे आप किसी भी रूम में अपने लगा सकते हैं और वहाँ से इसे अगर आप कमांड देंगे तो ये ऑटोमेटिकली अलेक्सा के साथ में कनेक्ट होता है, तो ये अपना वर्क वहीं करेगा। जैसे अलेक्सा काम करता है वैसे ही ये एज it is वैसे काम करेगा। जिस तरीके से अलेक्सा के अंदर एक स्पीकर दिया गया होता है जो कि हमें रिप्लाई करता है, उसी तरीके से फ्रेंड्स इसके अंदर भी एक छोटा स्पीकर दिया गया होता है जो कि आवाज़ आउटपुट देता है आवाज़ की, और जो भी अलेक्सा आपसे बोलेगी वो आपको यहाँ पर भी सुनाई देता है। ऊपर एलईडी दी गई है, जैसा इसके अंदर रिंग में दिया गया है इसमें सीधी यही दी गई है, इंडिकेशन एलईडी है। और यहाँ पर हमें एक बटन मिल जाता है जो कि कमांड बटन है। अगर आप अलेक्सा नहीं बोलना चाहते इसे दबाएंगे तो भी आप अपनी कमांड जो सी है वो इसे दे सकते हैं। नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर म्यूट का बटन है कि आप चाहते हैं कि मैं इसे म्यूट कर दूँ, हमारी जो बातें कन्वर्सेशन है, अगर आपको लगता है ऐसा कि ये लीक हो रहा है या कोई सुन रहा है या ऐसा कुछ भी, तो आप इसे ऑफ भी करके रख सकते हैं। एज it is side पे आपको 3.5 पॉइंट mm का आउट इसमें भी मिल जाता है। अगर आप इससे भी किसी भी म्यूज़िक सिस्टम को कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप इससे भी कर सकते हैं, जैसा कि हम एलेक्सा से करते हैं। नीचे आपको यूएसबी का ऑप्शन भी मिल जाता है, कुछ एसेसरीज भी होती हैं इसके साथ की जो आप यहाँ लगा सकते हैं, या फिर आप अपने फ़ोन को चार्ज भी करना चाहें तो यहाँ से इसे चार्ज कर सकते हैं। फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है ये। और फ्रेंड्स अभी देखते हैं हम ये कि इसे हम कमांड देते हैं लाइट्स वगैरह के लिए तो ये किस तरीके से काम करता है। तो यहाँ पर अभी जो सा ये रूम है इस पर मैंने वो वाली लाइट नहीं लगा रखी है, बट बाहर जो सा बरामदा है जो सा वहाँ पर एक बल्ब जो सा है वो लगा हुआ है, तो मैं उसी बल्ब को कमांड दूंगा अलेक्सा से ही। तो देखते हैं ये कितनी अच्छे तरीके से उसे फॉलो कर पाती है। अलेक्सा ऊपर की लाइट ऑन करो। अलेक्सा ऊपर की लाइट की ब्राइटनेस 100% पे कर दो। अलेक्सा ऊपर की लाइट बंद कर दो। अलेक्सा ऊपर की लाइट रेड में ऑन करो। अलेक्सा ऊपर की लाइट को ग्रीन कर दो। अलेक्सा ऊपर की लाइट को ब्लू कर दो। अलेक्सा ऊपर की लाइट को येलो कर दो। अलेक्सा ऊपर की लाइट ऑफ कर दो। फ्रेंड्स आपने यहाँ पर देखा कि ये किस तरीके से आवाज़ को आ, सुनती है, उसके बाद में वही प्रतिक्रिया देती है जो उनसे ही हम इसे कमांड देते हैं। जो भी मैंने इसे बोला करने के लिए इसने एज it is वैसा ही किया है। तो इस तरीके से आप जितने मर्जी बल्ब लगा सकते हैं। अगर आपके वाईफाई स्विचेस लगे हुए हैं तो आप अपने बाकी की डिवाइस जो सी हैं उनको भी इसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं। पंखे को धीरे कर सकते हैं, एसी का जो टेम्परेचर है लो कर सकते हैं, हाई कर सकते हैं, ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं। मतलब हर तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। साथ में इसके बहुत सी एसेसरीज़ भी अलग से आती हैं जो आप इसके साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे जैसे मैं वो एसेसरीज़ लेता रहूँगा तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना के आपको कनेक्ट करके बताता रहूँगा, जिससे कि आपको क्लियर होता रहे कि हाँ वो आपके मतलब की है या नहीं है, तो आप भी इसे ले सकते हैं।
तो बाकी इसकी जो आवाज़ सुनने की जो क्षमता है वो भी काफ़ी अच्छी है। इसके अंदर एक्चुअली चार माइक दिए गए हैं जो कि चारों डायरेक्शन में एक एक दिया गया है। तो ये आपने कहीं पर भी रखा होता है तो ये मोस्टली आपकी आवाज़ को सुन लेता है दूर से भी। अगर मैंने इसे एक कमरे में रखा है तो अगर मैं साथ वाले कमरे से भी इवन बोलता हूँ तो ये मेरी बात को समझ लेता है। बट अगर ये फर्स्ट फ्लोर पर है और मैं उससे नीचे वाले ग्राउंड फ्लोर पर हूँ या फर्स्ट फ्लोर पर हूँ, वहाँ पर इसे सुनने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। तो इस वजह से मैंने ये जो डिवाइस है ये लिए हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो के अंदर तो देखिए यही था, यही चीज़ आपको बताना चाहता था मैं। और इसकी जो सी सबसे बड़ी कमी की बात मैं आपसे कर रहा था वो ये है, जो भी बल्ब आपने इससे कनेक्ट कर रखे हैं, जो बल्ब हैं वो बल्ब का जो स्विचेज़ हैं वो सारे ऑन ही रहते हैं जब हम इससे ऑपरेट कर रहे हैं, नेचुरल सी बात है। तो ऐसी कंडीशन में यार क्या हुआ था कि बीच में एक बार लाइट चली गई, तो जब लाइट आई वापस आई है तो वो सभी बल्ब जो उनसे ऑटोमेटिकली ऑन हुए हुए थे। तो अगर आप घर पर नहीं हैं, आप बाहर हैं, कहीं लाइट चली जाती है और उसके बाद लाइट दोबारा जब आती है तो इससे जितने भी बल्ब आपने कनेक्ट करके रखे हुए हैं वो सभी के सभी बल्ब जल जाते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम जो है वो इसके साथ है। अगर आपके घर में इन्वर्टर लगा हुआ है तब तो ऐसी दिक्कत नहीं आएगी अभी। तो मेरा जो सा इन्वर्टर है उसकी बैटरी एक्चुअल में ख़राब हो रखी थी, तो इस वजह से मुझे ये जो सी प्रॉब्लम है ये पकड़ में आ गई मेरी। ये जो मैंने रिव्यू करने में ये बीच में जो टाइम लिया है उसी की वजह से मुझे इसके बारे में ये कमी जो सी है पता लग पाई है। इसके अलावा की अगर बात करते हैं कमी की, तो जो इसका म्यूज़िक है, जो इसकी आवाज़ है वो बहुत अच्छी, बहुत अच्छी आवाज़ है। बट मगर जब आप इसे फुल वॉल्यूम पर लेकर जाते हैं और आपके ट्रैक के अंदर बास जो है वो थोड़ा ज़्यादा आता है, तो तब इसकी आवाज़ जो सी है डिस्टॉर्शन आनी शुरू हो जाती है, उसमें फटनी जिसको हम बोल सकते हैं कि फटने लग जाती है। तो वैसे ऑल ओवर लाउड है, क्लियर है और क्वालिटी भी है इसमें। तो फ्रेंड्स ये था वीडियो एको डॉट जनरेशन 4 के बारे में। तो जिसकी जो कमी है वो भी मैंने आपको बता दी है। अगर आपके घर में इन्वर्टर लगे हुए हैं तब आपको इस कमी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अगर नहीं लगे हुए हैं तो हो सकता है कि ये थोड़ी सी प्रॉब्लम आपको दे। और फ्रेंड्स सभी का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप इसमें से कोई भी चीज़ को परचेज़ करना चाहते हो तो आप मेरी डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक को क्लिक कर कर इसे परचेज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी आपको बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में, और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हो सके तो शेयर भी कीजिएगा। और अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे टाइम टू टाइम। तो चलिए अभी आपसे इजाज़त चाहूँगा और जाते जाते आपसे हमेशा की तरह सिर्फ एक ही बात कहूँगा कि आप स्वस्थ रहें और मस्त रहें। तो चलिए फिर मिलूँगा मैं आपसे किसी नई वीडियो के अंदर। अभी के लिए इजाज़त चाहूँगा आपसे। जय हिंद दोस्तों।